हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Savi's Kitchen में। आज हम बनाएंगे चिली पटेटो बहुत ही आसान तरीके से और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ये वाले जो चिली पटेटो हम बना करके तैयार करेंगे, ये ग्रेवी वाले बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, अच्छे से साफ़ कर लिया है और इसको अच्छे से छील करके तैयार कर लिया है। अच्छे से हमने यहाँ पर इसको वॉश कर लिया है। अब हमें यहाँ पर इसको इस तरीके से लंबी लंबी शेप में काट करके तैयार कर लेना है। तो सारे आलू को हम इसी तरह से काट करके तैयार कर लेंगे। चिली पटेटो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। अब से आप घर पे बना करके खिलाएं, बाज़ार से लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर सारे आलू को काट करके तैयार कर लिया है। तो सारे आलू को हमें एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना है और एक बार और हमें यहाँ पर इसको अच्छे से वॉश कर लेना है। तो यहाँ पर अच्छे से आलू को वॉश कर लिया है। अब हमें यहाँ पर लेना है कॉर्नफ्लोर यानी कि अरारोट। तो टोटल हमें यहाँ पर चार चम्मच कॉर्नफ्लोर डालना है। अब हमें यहाँ पर हाथों की मदद से इस तरीके से अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और हल्का सा हमें यहाँ पर डाल लेना है पानी, ताकि जो अरारोट है वो अच्छे से कोट हो जाए। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हमें गैस पर एक कढ़ाई को चढ़ा देना है और तेल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर हाई रखनी है। हाई फ्लेम पर हमें यहाँ पर इनको अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो क्रिस्पी होने तक हमें यहाँ पर इनको फ्राई करना है। तो इसको फ्राई करने में पाँच से सात मिनट लगेगी। तो इस तरीके से अलटते पलटते हमें दोनों तरफ से क्रिस्पी होने तक अच्छे से इसको फ्राई कर लेना है। तो अच्छे से ये फ्राई हो चुके हैं। अब हमें इनको एक बर्तन में निकाल करके रख लेना है और कलर आप देख सकते हैं, कलर भी बहुत ही प्यारा आया है। तो मैंने यहाँ पर दो बैच में बना करके तैयार किया है। तो सारे आलू को हमने यहाँ पर अच्छे से फ्राई कर लिया है। इसको अभी हमें साइड में रख देना है। अब हमें यहाँ पर पाँच से सात लहसुन की कलियाँ लेनी है और बारीक बारीक काट करके हमें यहाँ पर तैयार कर लेना है। अब हमें यहाँ पर लेनी है शिमला मिर्ची। तो पूरी शिमला मिर्ची हमें यहाँ पर नहीं डालनी है, आधी शिमला मिर्ची हम डालेंगे और इसको काट करके तैयार कर लेंगे। अब हमें यहाँ पर लेनी है दो मीडियम साइज़ की प्याज और इसको भी इस तरीके से हमें यहाँ पर रफली चॉप कर लेना है। चार से पाँच हमें यहाँ पर लेनी है हरी मिर्ची और हरी मिर्ची को भी बारीक काट करके हमें तैयार कर लेना है। तो मिर्ची आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। अब हमें गैस पर कढ़ाई को चढ़ा देना है और दो चम्मच हमें यहाँ पर कुकिंग ऑयल लेना है। ज़्यादा तेल हमें यहाँ पर नहीं डालना है, थोड़ा सा ही हमें यहाँ पर तेल डालना है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हमें यहाँ पर बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देना है और इसको हमें हल्का सा भून लेना है। तो लहसुन हमारा भून करके तैयार हो चुका है। अब बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल लेंगे और इसको भी हल्का सा हमें भून लेना है। साथ साथ हम यहाँ पर डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज और इसको भी हमें अच्छे से भून लेना है। अब हमने यहाँ पर ऐड कर दिया है शिमला मिर्ची।
तो इनको हमें ज़्यादा नहीं कुक करना है, हल्का सा ही कुक करना है। तो अब हमें यहाँ पर लेनी है एक कटोरी। अब हमें यहाँ पर लेना है कॉर्नफ्लोर यानी कि अरारोट। तो दो चम्मच हमें यहाँ पर कॉर्नफ्लोर लेना है और थोड़ा सा हमें यहाँ पर डालना है पानी और इसका हमें यहाँ पर एक गोल बना करके तैयार कर लेना है। तो ये जो हम चिली पटेटो बना करके तैयार करेंगे, इसको हम रोटी के साथ खा सकते हैं और आप चाहे तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन हम ग्रेवी वाला यहाँ पर बना करके तैयार करेंगे चिली पटेटो। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने बिल्कुल पतला सा गोल बना करके तैयार कर लिया है। तो इसको अभी हमें साइड में रख देना है और हमारी जो सब्ज़ी है वो भी अच्छे से कुक हो चुकी है। तो बस अब हम यहाँ पर ऐड कर देने हैं मसाले। तो ज़्यादा मसाले इस सब्ज़ी के अंदर नहीं डलते हैं, तो बस हमें यहाँ पर नमक टेस्ट के अनुसार डालना है और थोड़ा सा हमें यहाँ पर डाल देना है लाल मिर्ची पाउडर। बाद में हम यहाँ पर manchurian मसाला डालेंगे और इसको अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। और अब हमें यहाँ पर ऐड कर देने हैं कुछ सॉसेस। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पर लिया है सोया सॉस और दो चम्मच हम यहाँ पर लेंगे रेड चिल्ली सॉस और तीन चम्मच हमने यहाँ पर लिया है वाइट वाला जो सिरका आता है वो तीन चम्मच हमें यहाँ पर डाल देना है। एक चम्मच हमें यहाँ पर डाल देनी है ग्रीन चिली सॉस और तीन चम्मच हमने यहाँ पर डाल दी है टमाटो केचप। सभी को हमने यहाँ पर डाल दिया है। बस अच्छे से हमें यहाँ पर इसको मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद अब हमें यहाँ पर डाल देनी है जो हमने स्लेरी बना करके रखी है उसको एक बारी और हमें अच्छे से मिक्स कर देना है क्योंकि वो नीचे जम जाती है। तो एक बार इस तरीके से अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हमें डाल देना है। जो हमने यहाँ पर अरारोट का गोल बना कर रखा था वो हमें डाल देना है। एक गिलास के करीब हमने यहाँ पर डाला है पानी। पानी आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी पसंद है तो आप ग्रेवी ज़्यादा रखना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालें। अगर आपको कम ग्रेवी रखनी है तो आप यहाँ पर कम डालें। तो अच्छे से इसको हमें चलाते जाना है और देखिए कितना प्यारा कलर आया है। और लास्ट में हमें यहाँ पर डाल देने हैं फ्राई किए हुए पटैटो और अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक मिनट के लिए और हमें यहाँ पर इसको पका लेना है। तो फ्रेंड्स, आप इसको रोटी के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ भी इंजॉय करें और चावल के साथ तो इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। लास्ट में हमें यहाँ पर डाल देना है manchurian मसाला, इससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो manchurian मसाला डालने के बाद इसको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। मैंने यहाँ पर तीन से चार चम्मच के करीब manchurian मसाला डाला है और अच्छे से हमने यहाँ पर इसको मिक्स कर दिया है। तो बहुत ही टेस्टी हमारा घर पर chilli potato manchurian बन कर के तैयार है। तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। अगर आज की recipe आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप मेरी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। बच्चे हों या बड़े हो, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।